अब ये वोट वोटिंग राइट्स क्या हैं? यानी शेयर होल्डर जो है, कंपनी का कोई भी शेयर होल्डर है, अगर वो रजिस्टर्ड है सेक्रेटरी की बुक्स में, शेयर तो आपने ख़रीद लिया, अगर आपका नाम रजिस्टर्ड नहीं है तो भी आप वोट नहीं डाल सकते। तो पहली बात तो ये है कि वोट तभी डाल सकते हैं जब आपके पास कंपनी के रजिस्टर में आपका नाम एंटर हो। अब इक्विटी शेयर होल्डर्स, ये जो ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स होते हैं या जो जिनको हम कॉमन शेयर होल्डर्स कहते हैं, they got the right to vote to in the AGM, annual general meeting, क्योंकि यहाँ पर जो है ना बहुत बड़े बड़े फैसले किए जाते हैं, सारे साल की प्रोसेस को देखा जाता है और फिर इसी में अपॉइंटमेंट की बात भी होती है, बहुत कुछ होता है इसमें। तो इसलिए वहाँ पर वोटिंग के थ्रू फैसला होता है। तो इसलिए इक्विटी शेयर होल्डर्स जो हैं या कॉमन शेयर होल्डर्स जो हैं या ऑर्डिनरी शेयर होल्डर्स जो हैं, ये एनुअल जनरल मीटिंग में आकर वोट कास्ट करते हैं और मेजॉरिटी की बेस पर डिसीजन लिया जाता है। इनके पास राइट है receive to receive net assets of the company. ये एक पॉइंट भी नोट करें यहाँ। नेट एसेट्स का मतलब क्या है, पहले ये क्लियर कर लें पहले। देखिए, टोटल एसेट्स में से अगर आप टोटल लाइबिलिटी माइनस कर देते हैं तो they are called net asset. और बेसिकली वो अकाउंटिंग टर्म में क्या होगा कि आपकी इक्विटी का पार्ट होगा, यानी जो शेयर होल्डर्स इक्विटी का पार्ट है वही बेसिकली नेट एसेट्स होते हैं। लेकिन वर्ड यही यूज़ करते हैं हम, नेट एसेट्स, इक्विटी नहीं कहते। अब दूसरा उसके पास है share of profit and loss. Company में जो प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो शेयर होल्डर्स में ही डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब क्वेश्चन ये है कि क्या सारा डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, नहीं करते हैं, कितना करते हैं, अगेन ये मीटिंग में डिसाइड होगा। लेकिन जो भी प्रॉफिट बनेगा कंपनी का वो तमाम शेयर होल्डर्स का है। यहाँ एक पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है मैं आपको समझा दूँ। देखिए, company itself is a registered office, उसका रजिस्टर्ड ऑफिस और वो एक इंडिविजुअल कंपनी है, मतलब उसकी अपनी एंटिटी है, उसकी अपनी हैसियत है। तो शेयर होल्डर जो है वो तो मार्केट से शेयर ख़रीदता है, वो कंपनी को फोर्स नहीं कर सकता कि जी अपने शेयर पकड़े और मेरे पैसे वापस करें, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि पहले भी हमने इसको डिस्कस किया है कि रेजिड्यू जो बचेगा, मसलन in case of a company liquidation में चली जाती है तो जो रिसीवर है गवर्नमेंट का वो सब सारा कुछ कलेक्ट करके सबसे पहले उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा other than the owners, other than the shareholders. अगर कुछ बचेगा तो फिर शेयर होल्डर्स को मिलेगा। इसलिए कहने को तो हम कहते हैं ये ओनर्स हैं, लेकिन इनकी डिसीजन मेकिंग में इतनी फोर्स नहीं है जितनी कि आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वगैरह की होती है, क्योंकि यही अपॉइंट करते हैं, उनको आप अथॉरिटी दे देते हैं। लेकिन ये जो आ, Investor that holds more than half of voting rights to of an invest, investee has power in the following situation. यानी अगर आपके पास मोर देन 50% शेयर हो जाते हैं, हालांकि आपने ग्रेजुअली ख़रीदे हैं, तो अगर हो जाए तो फिर the relevant activities are directed by the holder of the majority of the voting right. तो जिनके पास मेजॉरिटी वोटिंग राइट्स होते हैं वो पॉलिसी को डायरेक्ट करते हैं, वो एक्टिविटीज़ को मैनेज करते हैं। अब फिर अगेन मैं बता दूं कि शेयर होल्डर खुद नहीं होते, उन्होंने आगे डायरेक्टर्स अपॉइंट किए होते हैं, उन्होंने आगे पूरी टीम अपॉइंट की होती है, और वो बाकायदा एक कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में मैं आपको बताऊंगा कि पूरा एक सिस्टम है जिसके तहत ये बोर्ड बनता है और उस, वो उनके बिहाफ पर डिसीजन लेते हैं, लेकिन उनकी अपॉइंटमेंट अगेन करते शेयर होल्डर्स ही। Majority of members of the governing body that directs the relevant activities are appointed by the vote of, vote of the holder of the majority of the voting rights. जैसे मैंने कहा कि उनको अपॉइंट कौन करता है, मेजॉरिटी वोटिंग राइट्स से वो अपॉइंट होते हैं। पोटेंशियल वोटिंग राइट्स, ये भी एक इशू है कि क्या पोटेंशियल, जिनके पास अभी शेयर तो ऐसा सच नहीं है लेकिन उनके पास पोटेंशियल राइट्स हैं। आपको याद होगा मैंने ये बताया था आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के केस में कि अगर आप ऑप्शंस आपके पास हैं या आपके पास वारंट्स हैं जिनके अगेंस्ट आप शेयर खरीद, शेयर अक्वायर कर सकते हैं, तो अभी आप शेयर होल्डर तो नहीं हैं, लेकिन आप शेयर होल्डर बन सकते हैं। तो जब बनेंगे जब आपके पास राइट है, उससे पहले नहीं। So potential the rights to obtain voting rights of an investee such as and those arising from convertible financial instruments and options. देखिए अभी जैसे मैंने कहा ना कि शेयर तो जब इश्यू होंगे जब आप वोट देंगे, लेकिन आपके पास राइट ये है कि क्योंकि जी हमारे पास ये राइट है कि हम शेयर एक्वायर कर सकते हैं, तो जब हम एक्वायर कर लेंगे तो we are voting rights we will get. An investor does not have power over an investor, investee even though the investor hold the majority of the voting rights in the investee. अब ये भी सिचुएशन आती है कि अगर आपके पास मेजॉरिटी वोट्स हैं, इसके बावजूद आप वोट नहीं डाल सकते। उसकी रीज़न क्या है? When those rights are not substantive, in case the relevant activities are subject to directions by the government, court, receiver, liquidators. यानी अगर गवर्नमेंट की तरफ से या कोई रेगुलेटर की तरफ से कोई बार लग जाए कि जी ठीक है आप अभी वोट नहीं डाल सकते हैं, तो आप वो वोट नहीं डालेंगे। हालांकि मेजॉरिटी है आपके पास शेयर्स की, लेकिन स्टिल क्योंकि बार है, एक लिमिट है, तो आप नहीं कर सकते। Power without majority voting right.
Other decision making rights in combination in, in combination with voting rights can give an investor the current ability to direct the relevant activities under contractual agreement with other vote holders. ये है कि जब आपको दिए गए हैं एक rights as a share holders तो आप उनको इस्तेमाल करें और उसकी बेस पर आप अपनी पॉलिसी मेकिंग में अपना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। अब इसमें सिंपल सी एक है कि a parent company shall prepare consolidated financial statement using uniform accounting policies. That's another very important topic कि आपने एक कंपनी की हो सकता है अकाउंटिंग पॉलिसीज डिफरेंट हों और सब्सिडरी की डिफरेंस हो, तो आपको कंसोलिडेट करने से पहले सब्सिडियरी की पॉलिसीज़ को भी पेरेंट कंपनी की पॉलिसी के साथ अलाइन करना पड़ेगा। और ये एक मुश्किल काम होता है कि आप कैसे, मसलन पेरेंट कंपनी जो है वो रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड यूज़ करती है डेप्रिसिएशन का, और सब्सिडरी जो है वो स्ट्रेट लाइन मेथड यूज़ करती है। तो आपको सब्सिडरी की बैलेंस शीट को चेंज करना पड़ेगा using a reducing balance method, और ये एक डिफ़िकल्ट जॉब होता है, लेकिन बहरहाल आप नहीं कर सकते अनलेस के पॉलिसीज़ आर द सेम। तो consolidation of an investee shall begin from the date the investor obtain control of the investee and cases and ceases when the investor lose control of the investee. ये एक और important issue, date of acquisition, यानी जिस दिन से आपके पास मोर देन 50% शेयर हुए हैं उसके बाद से आपने कंसोलिडेशन करनी है। ये जो पीरियड है इससे पहले का, उसको हम कहते हैं पोस्ट एक्विजिशन पीरियड। तो कंसोलिडेशन हमेशा एक्वायर के बाद होती है, यानी प्री होगा तो प्री मतलब पहले जो प्री है और बाद में जो पोस्ट है, तो प्री जो है वो आपका, उसमें जो भी प्रॉफिट उन्होंने कमाया वो आपका नहीं। देखिए ना, आपने जब इन्वेस्ट आज कर रहे हैं तो प्रॉफिट तो आज के बाद आपको मिलना चाहिए ना, तो इसलिए ये जो डेट है ना, date of acquisition, that is very important. ज़रूरी नहीं होता कि आप फर्स्ट ऑफ जनवरी को ही फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा शेयर ख़रीद के लाएँ, आप हो सकता है फर्स्ट ऑफ अप्रैल से ख़रीद रहे हैं, तो फिर आपको पहले तीन महीने का जो प्रॉफिट्स कंपनी ने कमाया है सब्सिडी, वो आपका नहीं है, वो आप अपना शेयर नहीं उसका कह सकते, आपको अगले नाइन मंथ का जो प्रॉफिट होगा उसका शेयर आपको मिलेगा। Thank you very much.